उत्तराखंड में लगातार बढ़ती गर्मी से लोगों को राहत मिलना शुरू हो चुकी है। उत्तराखंड में मानसून आ गया है, कल से बारिश पड़ना शुरू हो चुकी है। इस वक्त आप देख सकते हैं कि ये पूरा केदारनाथ वैली है। यहाँ पर आ, मास्टर प्लान के तहत जो काम चल रहा है वो इस वक्त स्क्रीन पर दिखाया जा रहा है। तो वहीं जिस तरह से जो यहाँ पर्यटक आए हुए हैं, तीर्थ तीर्थ स्थल पर रुके हुए हैं, उनके लिए ये दिखाएंगे कि जिस तरह से ये टेंट हाउस लगाए गए हैं यहाँ पर और इनको यहाँ पर रुकने की व्यवस्था की गई है। साथ ही किस तरह से जो पर्यटक चारधाम यात्रा के लिए आ रहे हैं उनको जाने की व्यवस्था कैसी है, ये पूरा एक लाइव स्ट्रीमिंग के माध्यम से टूरिज्म डिपार्टमेंट का जो हेड ऑफिस है यहाँ पर मुख्यालय में, उसके अंदर ये पूरी लाइव स्ट्रीमिंग चल रही है। तो चप्पे चप्पे पे किस तरह से नज़र राज्य सरकार इस वक्त चारधाम यात्रा पर और यहाँ आने वाले यात्रियों की सुविधाओं पर रखे हुए है, ये इसकी एक बानगी है। साथ ही आपको बता दें, उत्तराखंड के अंदर जिस तरह से पर्यटक आ रहे हैं उनकी संख्या लगातार दिन दोगुनी रात चौगुनी होती जा रही है। पर्यटकों की संख्या बढ़ने में सबसे बड़ा हाथ अगर माने तो पर्यटन डिपार्टमेंट का है। यहाँ आने वाले पर्यटकों को किस तरह से सुविधाएँ देनी है, उनको किस तरह से रखना है और उनकी व्यवस्था किस प्रकार से करनी है, ये टूरिज्म डिपार्टमेंट अच्छी तरह से कर रहा है। इसी की इसी का नतीजा है कि उत्तराखंड के अंदर टूरिस्टों की संख्या पिछले साल के मुकाबले इस, इस साल दुगनी हो चुकी है। वहीं चारधाम यात्रा में अगर बात करें तो चारधाम यात्रा में पिछले साल छप्पन लाख लोगों ने दर्शन किए थे, तो वहीं इस बार का जो कहें आंकड़ा निकल के सामने आ रहा है या जो बढ़ सकता है वो सत्तर लाख के भी पार हो सकता है। तो एक बहुत बड़ी बात है उत्तराखंड के लिए। हमारे साथ टूरिज्म डिपार्टमेंट के सचिव हैं सचिन कुर्वे जी, उनसे जानेंगे कि किस तरह से व्यवस्थाएँ पर्यटकों के लिए यहाँ पर की जा रही हैं और जो चारधाम यात्रा है वो किस प्रकार से चल रही है। सर, चारधाम यात्रा में जो इस वक्त व्यवस्थाएँ हैं वो काफ़ी शानदार हैं और चारधाम यात्रा काफ़ी अच्छी चल रही है। टूरिस्टों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है, उसको लेकर के आप किस तरह की व्यवस्थाएं कर रहे हैं?
देखिए, 10 मई से जैसे गंगोत्री, यमुनोत्री, केदारनाथ, 12 मई को बद्रीनाथ और 25 मई को श्री हेमकुंड साहब इनके कपाट खोले गए। यदि हम पिछले 40 दिन का डाटा अगर देखते हैं तो पिछले 40 दिन में ऑलमोस्ट 26 लाख दर्शनार्थी इन सारे स्थलों पे आ गए हैं। पिछले साल के मुकाबले अगर देखा जाए तो ये पहले वाले 40 दिनों में 26 लाख का आंकड़ा ये काफ़ी बड़ा आंकड़ा है, परंतु पहले के दो या तीन दिन के बाद ये आंकड़े को हमने काफ़ी रेगुलराइज किया है। रजिस्ट्रेशन को पहले भी कंपलसरी था, लेकिन उसको एनफोर्समेंट की भी कार्रवाई ग्राउंड लेवल पे पुलिस विभाग द्वारा और आरटीओ द्वारा की गई है। जहाँ तक अभी जो बरसात के दिनों की बात है, क्योंकि कल रात को गंगोत्री, यमुनोत्री इन धामों में काफ़ी भारी बरसात भी हुई है, तो इस संदर्भ में जो भी एडवाइजरी जो जारी करनी थी तो आज की डेट में और आने वाले दो दिनों के लिए जो भी पिलग्रिम जिनका रजिस्ट्रेशन हो गया है उनको व्हाट्सएप के मैसेज से हमने मौसम की एडवाइजरी भी भेज दिया है।
सर, उत्तराखंड के अंदर टूरिज्म को लेकर के माननीय मुख्यमंत्री हों या फिर प्रधानमंत्री हों, लगातार इस चीज़ को कहते रहे हैं कि डेस्टिनेशन वेडिंग उत्तराखंड हब बन सकता है इसका। दूसरा जिम कॉर्बेट है हमारे पास, राजाजी नेशनल पार्क है, टूरिज़्म हमारे पास वाइल्ड लाइफ का है। अब एक नए टूरिज़्म की बात की जा रही है, साहसिक टूरिज़्म की, तो इसको लेकर के पर्यटन विभाग की क्या तैयारियां हैं?
देखिए, एडवेंचर टूरिज़्म के दृष्टिकोण से हम हमेशा शिवपुरी कौडियाला के बीच में जो हमारा राफ्टिंग वाला पैच है उसी पे हमारा हमेशा फोकस रहता था। लेकिन विगत दो सालों में हमने इसको काफ़ी डाइवर्सिफाई करने के प्रयास किए हैं और इसी के कारण हमारी आज के डेट में ऑलमोस्ट 16 ऐसी जगह है जहाँ पे नए राफ्टिंग लाइसेंसेस हमने इशू किया है, जिसमें हरसिल भी एक है। इसके अलावा अलकनंदा और मंदाकिनी नदी में भी अलग अलग पैचेस पे हमने राफ्टिंग के लाइसेंस इशू किए हैं और वहाँ पे भी राफ्टिंग शुरू हो गई है। हमारी जो काली रिवर है जो हमारे इंडो नेपाल बॉर्डर पे है, वहाँ पे भी राफ्टिंग शुरू हो गई है। इसके अलावा एरो टूरिज़्म जिसे हम बोलते थे, ये हमारा हमेशा एक पोर्शन ऐसा रहा कि इसमें पोटेंशियल काफ़ी है, तो उसके तहत हमने पैरासेलिंग, पैरामोटरिंग, पैराग्लाइडिंग इसके अंतर्गत भी काफ़ी जगह पे हमने इसकी अवस्थापना सुविधा विकसित की है। और Tehri has now become a kind of a new hub जहाँ पे पैराग्लाइडिंग और पैरासेलिंग की अभी काफ़ी पैमाने पे गतिविधियाँ चल रही है।
हमारे साथ बात करने के लिए टूरिज़्म डिपार्टमेंट के सचिव थे, जिन्होंने बताया कि उत्तराखंड के अंदर टूरिस्ट किस तरह से नए नए एडवेंचर्स कर सकते हैं, इसको लेकर के भी उत्तराखंड सरकार लगातार काम कर रही है। सोलह से ज़्यादा जगहों पर नए लाइसेंस दिए गए हैं रिवर राफ्टिंग के लिए। पहले केवल ऋषिकेश इसके लिए काफ़ी मशहूर था, लेकिन अब उत्तराखंड के अंदर कई जगहों पर रिवर राफ्टिंग होने लगी है। साथ ही जिस तरह से केदारनाथ की बात करें, चारधाम यात्रा यहाँ चल रही है, चारधाम यात्रा में किस प्रकार की सुविधाएँ हैं आप वीडियो के माध्यम से देखते होंगे, लेकिन ये लाइव स्ट्रीमिंग है। यहाँ पर किस तरह से चारधाम में नए नए प्रोजेक्ट बनाए जा रहे हैं, यात्रियों को रुकने के लिए व्यवस्थाएं तैयार की जा रही हैं। आने वाले एक से डेढ़ साल में ये पूरी व्यवस्था इस प्रकार से बन जाएंगी कि जो ये टेंट लगा करके लोग रह रहे हैं, इनको कहीं ना कहीं रहने के लिए व्यवस्थाएँ ठीक हो जाएंगी। दूसरा, उत्तराखंड के अंदर चारधाम यात्रा के अलावा जो नए मंदिर हैं, वन मंदिर वन वाला के तहत जिस तरह से मुख्यमंत्री ने नई शुरुआत, जगहों पर भी लोग जाना शुरू हो चुके हैं। तो ऐसे घर जिनको लोग छोड़ के जा चुके थे या कहें कि पलायन कर चुके थे, उन लोगों को रिवर्स पलायन के लिए उन घरों को होम स्टे के रूप में राज्य सरकार प्रोत्साहन दे रही है। होम स्टे बनेंगे तो उससे सबसे बड़ा फायदा स्थानीय लोगों को होगा, साथ ही राज्य सरकार को यहाँ टूरिस्ट बढ़ाने में भी मदद मिलेगी।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।